हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम है कृतिका और स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने favourite channel Kritika BA LLB में। बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे BA LLB 2nd semester का political science का पेपर। ये 2018 का है और इस वीडियो में हम 18 और 19 दोनों का पेपर डिस्कस करेंगे और ये भी जानेंगे कि political science में कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, जो ज़्यादा पूछे जाते हैं। और एक बहुत ज़बरदस्त तरीका भी जानेंगे कि अगर हमें political science में ज़्यादा नंबर लाने हैं तो हमें क्या करना होगा, इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। तो इसमें जो फर्स्ट सेक्शन है, इसमें 4 टोटल क्वेश्चन दिए गए हैं, आपके 5 क्वेश्चन दिए गए हैं। तो फर्स्ट जो क्वेश्चन है, शक्ति संतुलन यानी बैलेंस ऑफ पावर। ये आपका वैसे तो शॉर्ट में पूछा गया है, लेकिन ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि आपका शॉर्ट में ही कभी-कभी 2-3 तरीके से पूछ लिया जाता है कि शक्ति संतुलन क्या है, या शक्ति संतुलन के तरीके बताइए, या शक्ति संतुलन का कारण बताइए, क्यों शक्ति संतुलन किया जाता है, ठीक है। और ये कभी-कभी लॉन्ग में भी इसी तरह से पूछ लिया जाता है। तो ये टॉपिक जो है आपका, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब उसके बाद देख लेते हैं जो दूसरा क्वेश्चन है, भारत का गुटनिरपेक्ष आंदोलन में योगदान। भारत का जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन में योगदान है, क्या है योगदान, इसको बताना है आपको। 3 नंबर जो क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का क्षेत्राधिकार, यानी इसमें इंटरनेशनल जो कोर्ट है उसका आपको, अ, क्षेत्राधिकार बताना है। फोर्थ क्वेश्चन जो हमारा है, संयुक्त राष्ट्र संघ का उद्देश्य यानी ऑब्जेक्टिव ऑफ यूएनओ, जो यूएनओ है इसका आपको उद्देश्य बताना है। फोर फाइव नंबर क्वेश्चन है, भारत आसियान संबंध, भारत आसियान जो संबंध है ये क्या है, इसके बारे में आपको बताना है। अब हम सेक्शन बी में देखते हैं। सेक्शन बी में टोटल हमारे 3 क्वेश्चन होंगे जो कि 2 करने हैं, 10-10 मार्क्स के हैं, इसलिए थोड़ा सा हमें बड़ा लिखना होगा इसका आंसर। जो 6 नंबर क्वेश्चन है, निशस्त्रीकरण के पक्ष में, ये भी टॉपिक आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। निशस्त्रीकरण क्या है इसके पक्ष में पूछ लेगा, कभी-कभी पूछ लेगा कि निशस्त्रीकरण का, अ, इसकी विधियाँ क्या है, किस तरह से निशस्त्रीकरण किया जाता है, ठीक है, या और भी कई तरीके से क्वेश्चन बन सकता है। या हालांकि ये तुम्हारा टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको अच्छे से पढ़िएगा, निशस्त्रीकरण क्या है, क्योंकि आज के युग में देखा जाए तो काफ़ी ज़रूरी भी है, ठीक है। अब फोर जो सेवन क्वेश्चन है हमारा, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम क्या है, ठीक है, इसको बताना है आपको। नया नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका न्यू वर्ल्ड ऑर्डर यानी नई विश्व व्यवस्था क्या है, ये क्वेश्चन है। तो ये आपका इस तरह से हो गया। अब सेक्शन सी में देखते हैं, 9 नंबर जो क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का निर्धारण करने वाले तत्वों का वर्णन करना है। तो ये आपका क्वेश्चन इस तरह से, अ, अंतर्राष्ट्रीय संबंध से रिलेटेड क्वेश्चन बन जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध क्या है, पहले तो ये हो जाएगा। दूसरा, अंतर्राष्ट्रीय संबंध की प्रकृति बताइए, ठीक है, और इसमें जिस तरह से आया है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का निर्धारण करने के तत्वों का वर्णन करिए। एट टेन नंबर आपका क्वेश्चन है, मानव अधिकारों को बढ़ावा देने में संयुक्त राष्ट्र संघ की देन का विवेचन कीजिए। यानी मानव अधिकार जो है तो उसको बढ़ावा देने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ की क्या then है, क्या इसके विषय में महत्वपूर्ण कदम उठाए जाते हैं, ठीक है, तो इनका वर्णन करना, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। यूएनओ जो संयुक्त राष्ट्र संघ है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन कोई ना कोई आ जाएगा, ठीक है, तो इसलिए संयुक्त राष्ट्र संघ को बहुत अच्छे से आप लोग पढ़िएगा।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका इलेवन नंबर, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन की स्थापना, संरचना तथा कार्यों का वर्णन करना है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन अच्छा है आपका, इसलिए बहुत सीरियस होकर बहुत अच्छे से इनको पढ़िएगा आप लोग। जो ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है आपका, धार्मिक एवं भौगोलिक तत्वों में भारत की विदेशी नीति को किस प्रकार प्रभावित किया है, भारत के पड़ोसी देशों के संदर्भ में व्याख्या करनी है। तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, विदेशी नीति से रिलेटेड क्वेश्चन आपका आ जाता है क्वेश्चन कि विदेशी नीति क्या है, भारत में किस तरह से विदेशी नीति का निर्माण किया जाता है, किस तरह से इसके प्रोग्राम चलाए जाते हैं, ठीक है, या जो धार्मिक और भौगोलिक तत्व है इसका विदेशी नीति पर किस तरह से प्रभाव पड़ता है। तो इस तरह से आप क्वेश्चन एक तैयार करिएगा इससे रिलेटेड। थर्टीन नंबर जो आपका क्वेश्चन है, आतंकवाद। आतंकवाद की जड़ें विश्व के प्रत्येक कोने तक फैल फैलती जा रही हैं, उपरोक्त कथन के प्रकाश में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर आतंकवाद के प्रभाव की विवेचना करना। ये भी टॉपिक आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें अंतर्राष्ट्रीय संबंध कभी कभी आ जाता है कि सिर्फ आपको अंतर्राष्ट्रीय संबंध पर निबंध लिखना होता है, ठीक है, और कभी कभी आ जाएगा अंतर्राष्ट्रीय, सॉरी अंतर्राष्ट्रीय संबंध नहीं, आतंकवाद, आतंकवाद जो अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद है इसमें आ जाता है कि आतंकवाद पर निबंध लिखिए या अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद क्या है, तो ये लॉन्ग में क्वेश्चन आपका बन जाता है। तो इसलिए इसको एक एसे की तरह पढ़िएगा, जिस तरह से हमें निबंध लिखना होता है उस तरह से आप लोग पढ़िएगा, ठीक है। तो इस तरह से हर बार इसी तरह से क्वेश्चन आता है और इसलिए इसको बहुत अच्छे से पढ़िएगा कि आतंकवाद है क्या, इसके कारण क्या है और इसका प्रभाव क्या पड़ता है, लोगों पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो इसको बहुत अच्छे से पढ़िएगा आप लोग, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट आपका जो पेपर है 2019 का है, इसमें जो पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का क्षेत्र, इंटरनेशनल रिलेशन का स्कोप आपको बताना है। ये भी क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाता है आपका शॉर्ट में कि इंटरनेशनल रिलेशन क्या है, इसका मीनिंग बताना हो सकता है या इसकी नेचर बताना हो, ठीक है, या इंटरनेशनल रिलेशन के एलिमेंट्स बताने हो, तो आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना होगा, क्योंकि ये आपका पहला ही क्वेश्चन शॉर्ट में बन सकता है, लॉन्ग में तो क्वेश्चन बनता ही बनता है, शॉर्ट में भी इस तरह से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इसलिए बहुत अच्छे से ध्यान से इसको पढ़िएगा, इंपॉर्टेंट भी है बहुत ज़्यादा। और सेकेंड जो क्वेश्चन है हमारा, ये क्वेश्चन है कि समकालीन युग में संयुक्त शक्ति नहीं, समकालीन युग में शक्ति संतुलन के ह्रास के कारणों की व्याख्या कीजिए। जो शक्ति संतुलन अभी हम लोगों ने पिछले पेपर में देखा कि शक्ति संतुलन यानी बैलेंस ऑफ पावर क्या है, इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से पढ़िए, क्योंकि इस तरह से क्वेश्चन आ जाएगा। इसमें पूछ लिया गया है कि शक्ति संतुलन के ह्रास के कारण बताइए, या पूछ लेगा शक्ति संतुलन क्या है, शक्ति संतुलन के का क्षेत्र बताइए, शक्ति संतुलन में भारत ने किस प्रकार से इसमें क्या प्रोग्राम चलाए हैं, इसमें भारत की क्या भूमिका है शक्ति संतुलन में, या भारत में किस तरह से शक्ति संतुलन का पालन किया जा रहा है, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है आपका शॉर्ट में। थ्री नंबर जो क्वेश्चन है, तो डिफरेंस बताना है आपको, difference between national and international relations. International और नेशनल रिलेशन के बीच में आपको डिफरेंस बताना है, ये भी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये आपका लॉन्ग में भी बन सकता है और शॉर्ट में भी आ जाता है कभी कभी। फोर नंबर जो क्वेश्चन है, यूरोपियन यूनियन, यूरोपियन यूनियन जो है उसको आपको बताना है। फाइव नंबर क्वेश्चन जो है मार्केट इकोनॉमी, मार्केट इकोनॉमी क्या है ये क्वेश्चन बताना है, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इस तरह से शॉर्ट में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। अब हम देखते हैं सेक्शन बी। सेक्शन बी में जो हमारा पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शक्ति के तत्व के रूप में विचारधारा, जो राष्ट्रीय शक्ति का एक तत्व है विचारधारा, इसकी क्या भूमिका है, ये आपका दस नंबर का क्वेश्चन है, इसलिए थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन में बताना होगा कि ideology as an element of national power, ठीक है। और राष्ट्रीय शक्ति को एक आप शॉर्ट क्वेश्चन के रूप में भी अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें आ जाएगा कि नेशनल पावर क्या है, इसको आपको बताना होगा, या लॉन्ग में आ जाएगा आपका बीस नंबर का क्वेश्चन में आ सकती है कि राष्ट्रीय शक्ति क्या है, इसके इसके तत्व बताइए, या विचारधारा का इसमें क्या महत्व है, या राष्ट्रीय शक्ति के क्या कि राष्ट्रीय शक्ति के तरीके क्या हैं, इस तरह से काफ़ी क्वेश्चन बन जाते हैं राष्ट्रीय शक्ति से रिलेटेड। सेवन नंबर जो क्वेश्चन है, शीत युद्ध के कारण, शीत युद्ध कोल्ड वॉर है, ये भी आपका क्वेश्चन बन जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कोल्ड वॉर क्या है और इसके कारण क्या है, ठीक है, और ये किस हद तक ये ठीक है, इसके पक्ष और विपक्ष में भी आ सकता है क्वेश्चन। एट नंबर जो क्वेश्चन है, विदेशी नीति के निर्धारक तत्व, विदेशी नीति भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये लॉन्ग में भी बहुत आता है क्वेश्चन। विदेशी नीति क्या है और विदेशी नीति के निर्धारक के तत्व, विदेशी नीति में विचारधारा का क्या महत्व है, विदेशी नीति में जो धार्मिक और जो भौगोलिक क्षेत्र है इस पर इसका क्या, इसका इस, इसकी क्या भूमिका है, तो इस तरह से क्वेश्चन विदेशी नीति से आ जाता है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। जो हमारा सेक्शन सी है, सेक्शन सी में नाइन नंबर जो क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के अध्ययन के परिवर्तनकारी तत्वों का वर्णन करिए, ठीक है, ये भी क्वेश्चन अच्छा है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कूटनीति, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कूटनीति क्या है, डिप्लोमेसी क्या है, इसको आपको एक्सप्लेन करना है और इसकी आपकी विशेषताएं भी बतानी है, ठीक है। तो ये शॉर्ट क्वेश्चन भी कभी कभी इस तरह से आ जाता है कि कूटनीति क्या है, ठीक है, तो इस तरह से क्वेश्चन आ जाता है, इसलिए बहुत अच्छे से इसको पढ़िएगा। अब लास्ट जो क्वेश्चन है इसका, लास्ट क्वेश्चन है इलेवन नंबर, इलेवन नंबर जो क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में क्षेत्रीय संगठन की भूमिका। जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध है उसमें क्षेत्रीय जो संगठन है उनकी भूमिका क्या है, उसकी विवेचना करनी है आपको। ट्वेल्व नंबर जो क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद की संरचना, जो संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद है उसकी संरचना बतानी है और उसके कार्यों की भी व्याख्या करनी है। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसलिए आप इन सभी क्वेश्चन को बहुत अच्छे से पढ़िएगा। लास्ट क्वेश्चन है हमारा, वर्तमान अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य में विश्व व्यापार संगठन की उदीयमान भूमिका का वर्णन करना है, ठीक है। तो इस तरह से आपके क्वेश्चन हो गए। अब देखते हैं कि आखिर हम ऐसा क्या करें जो हमें इस सब्जेक्ट में ज़्यादा नंबर दिला दे। तो ये जो आपका है ये इंटरनेशनल रिलेशन जो है, तो इसमें उस बच्चे के बहुत ज़्यादा अच्छे नंबर आएंगे जो करंट अफेयर पढ़ता रहता है, न्यूज़ पढ़ता रहता है, इंटरनेशनल जो न्यूज़ है वो पढ़ते रहते हैं। जैसे अब आतंकवाद से रिलेटेड अगर क्वेश्चन आ जाता है तो वहाँ पर आतंकवाद से रिलेटेड तो सब कुछ लिखेंगे, लेकिन वो बच्चा जो जितने भी आतंकवादी हमले हुए हैं या आतंकवादी जो देश हैं, ठीक है, या इसमें जो सक्रिय जो संगठन है जो उनका वर्णन करेगा, जो उनको एक्सप्लेन करेगा, तो उसके ज़्यादा नंबर आएंगे। अब जैसे सुरक्षा जो विदेशी नीति से रिलेटेड आपका क्वेश्चन है तो वहाँ पर आप क्या कर सकते हो, तो जितने भी विदेशी नीति अभी बनी है तो उन विदेशी नीतियों को आप लिख सकते हो, एक रजिस्टर में कहीं लिख लो उसको, और एग्जाम के टाइम में जब ये क्वेश्चन आए तो आप उनको उस अपने आंसर में इंक्लूड कर दो, ठीक है। तो ये जितने भी करंट अफेयर से जो चीज़ें होती हैं, जो भी डेली इंटरनेशनल रिलेशन में जो इंटरनेशनल स्तर पर देखते होता है, तो आप उन न्यूज़ उन न्यूज़ को चाहो तो एक कहीं पे लिख सकते हो, और जब एग्जाम देने जाओ जो अपने आंसर है, आंसर में अगर इंक्लूड कर दोगे तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा ज़्यादा नंबर मिलेंगे बाकी बच्चों के मुकाबले, ठीक है।
तो अपने करंट अफेयर को थोड़ी स्ट्रॉन्ग करिए और इस टाइप की न्यूज़ भी देखते रहिए। इस टाइप के आप कुछ कीवर्ड ले, ले सकते हो, जैसे डेट और कंट्री के नेम, कुछ संगठन, इस तरीके की कुछ चीज़ें आप शॉर्ट लिस्टेड कर सकते हो, उनको लिख सकते हो, उनको याद कर सकते हो, ठीक है, और अपने आंसर में उनको इंक्लूड कर सकते हो। तो ये चीज़ है जो कि आपको ज़्यादा नंबर दिलाएंगे। जो बच्चा इन चीज़ों को फॉलो करेगा उसको ज़्यादा नंबर मिलेंगे बाकी बच्चों के मुकाबले। I hope आपको ये बात समझ में आई होगी। और आज की इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।